हेलो फ्रेंड्स, हमारे अपने चैनल एस एफ क्लासेस में आपका स्वागत है। मैं आज के इस वीडियो में बिहार बोर्ड 2021 के जो मैट्रिक के एग्जाम होने वाले हैं उसके लिए मैंने 50 objectivequestion लाया हूं। इसके पिछले वीडियो में भी 50 objectivequestion लाया था। इसके सोशल साइंस के क्लास टेंथ के जो एग्जाम होने वाले हैं उस, उसमें से आप लोगों को टोटल 70 objectivequestion पूछा जा रहा है, जिससे से मात्र आप लोगों को 35 का आंसर देना होगा। इस वीडियो को अच्छा तरह से देखना, पिछले वीडियो को तुम लोगों ने बहुत अच्छा से देखा था, इस वीडियो को भी अच्छा से देखना ताकि आप लोगों का 100 objectivequestion मैंने दे दिया हूँ, जिसमें से मात्र आप लोगों को एग्जाम में 70 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से मात्र ही 35 का ही जवाब देना है। जी दोस्तों, इस वीडियो का स्किप न करना और अच्छा तरह से देखना। अगर यह वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना न भूलना। क्वेश्चन नंबर 1 है, भारत में संविधान सभा का गठन कब हुआ था? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सन 1946। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 है, संघ सरकार का उदाहरण है। इसमें दोस्तों आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, संघ सरकार का जो उदाहरण है बी हो जाएगा अमेरिका। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 है, भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज्य की स्थापना कब हुई? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जिस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों आपका याद होगा उसे अपना कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, समवर्ती सूची में रखा जाता है। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केंद्र और राज्य दोनों को समवर्ती सूची के अंतर्गत रखा जाता है। ऑप्शन हो जाएगा बी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्नलिखित में किसे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संविधान को लोकतंत्र का प्राण माना जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 है, किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ब्रिटेन है जो इसमें बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7 है, भारत में संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? इसमें दोस्तों आपका ऑप्शन है डी, आंसर हो जाएगा डी, जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति का नारा दिया था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 है, भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख नेता कौन थे? इसमें दोस्तों आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, महेंद्र सिंह टिकैत, जिसका आंसर हो जाएगा Mahendra Singh Tikait, option number C हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 9 है, ताड़ी विरोधी आंदोलन किस प्रांत से शुरू हुआ? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा option number A, Andhra Pradesh, जो ताड़ी विरोधी आंदोलन यहीं से शुरू हुआ था।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है, नर्मदा बचाओ आंदोलन किससे संबंधित है? जी दोस्तों आपका ऑप्शन इसमें हो जाएगा ए, पर्यावरण से नर्मदा बचाओ आंदोलन संबंधित है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चिपको आंदोलन का प्रारंभ किस राज्य से हुआ? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा option number D, Uttarakhand. Uttarakhand Raini Garhwal में हुआ था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है, दल बदल कानून निम्नलिखित में से किस पर लागू होता है? इसमें दोस्तों आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, सांसद और विधायकों पर दल बदल कानून लागू होता है। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत में आपातकाल की घोषणा कब की गई? इसमें दोस्तों आप लोग का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है, इसमें आपका आंसर क्या होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत में किस तरह के लोकतंत्र की व्यवस्था की गई है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष दोनों भारत में लोकतंत्र की व्यवस्था की गई है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस सरकार में चुनाव नियमित रूप से होते हैं? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोकतंत्र में चुनाव नियमित रूप से होता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह है, आज दुनिया के लगभग कितने देशों में लोकतंत्र विद्यमान है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लगभग सौ देशों में लोकतंत्र विद्यमान है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन है। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा option number B, Abraham Lincoln ने कहा था लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। क्षेत्रवाद की भावना का एक प्रमाण है। इसमें दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, अलगवाद। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारत। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस है, इनमें से कौन देश मिश्रित अर्थव्यवस्था है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इनमें से कौन योजना आयोग के प्रधान अध्यक्ष होते हैं? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री, जो आयोजना आयोग के प्रधान पदेन अध्यक्ष होते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? इसका भी दोस्तों आपका कमेंट बॉक्स में उत्तर देना है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस है, भारत में नीति आयोग की स्थापना कब हुई? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 2015। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, भारत में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? इसमें दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी गोवा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया था? इसमें दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए सन अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम क्या है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, इनमें से कौन विधि ग्राह्य मुद्रा है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दस रुपये का नोट जो है विधि ग्राह्य मुद्रा है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीस है, भारत में केंद्रीय बैंक कौन है? जी दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा option number A, Reserve Bank of India. आप लोग इसको सभी लोग जानते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई को कहा जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अट्ठा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हमारे राज्य में कार्यरत केंद्रीय बैंकों की संख्या है। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा पच्चीस। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सी की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कौन बीमारू राज्य नहीं है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कर्नाटक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, किस क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र कहा जाता है? इसका दोस्तों आपका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, वैश्वीकरण का मुख्य कितने अंग हैं? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चार। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, इनमें कौन वो बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पार्ले जो है बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ छियासी।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, हॉलमार्क का शब्द चिन्ह किस वस्तु के गुणवत्ता का प्रमाण है? इसमें आपका चार ऑप्शन दिया गया है। इसमें दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सोने का आभूषण। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर चालीस है, उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है? इसमें दोस्तों आपका कोई शुल्क नहीं लगता है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, इनमें कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? आप लोग जानते हैं दोस्तों जो प्राकृतिक द्वारा नहीं होने वाला है, इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा डी, आतंकवाद। आतंकवाद जो है प्राकृतिक आपदा नहीं है। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा समुद्र में भूकंप का आना सुनामी का प्रमुख कारण है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, निम्नलिखित में किसे बिहार का शोक नदी कहा जाता है? आप लोग दोस्तों जानते हैं, उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ऑप्शन आ जाएगा इसमें बी, कोसी को बिहार का शोक नदी कहा जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सतलज। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, सुनामी किस स्थान पर आता है? इसमें दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समुद्र में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस तरफ। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, महासागर के तल्ली पर होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है? इसमें दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सुनामी को। चलते क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, आग से जलने की स्थिति में जले हुए स्थान पर क्या प्राथमिक उपचार करना चाहिए? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठंडा पानी डालना चाहिए, सिर्फ दस या पंद्रह मिनट तक, उसे नोकोटना या नो से छीला नहीं चाहिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, बाढ़ के समय निम्नलिखित में से किस स्थान पर जाना चाहिए? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी, ऊंची भूमि वाले स्थान पर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस उनचास की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनचास है, संचार का सबसे लोकप्रिय साधन है। इसमें दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा सार्वजनिक टेलीफोन। क्वेश्चन नंबर पचास है, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा प्राकृतिक जो आपदा है भूकंप है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर यह वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों तो अपने दोस्तों के पास शेयर करना, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।